हेलो फ्रेंड्स वेलकम तुन अकेडमी मैं नीरश पारिक स्वागत करता हूं आपका इंडिया के नंबर वन एजुकेशन प्लेटफॉर्म पे मेरे पैरे साथ ही अगर आप मुझे क्लिरली देख पा रहे हैं और सुन पा रहे हैं तो मेरे को एक बार थम्स अप करके मुझे ए और नीलू ग्राफनून अर्शिया तलत ग्राफनून डियर सभी लोग हो जाए हमारे साथ में आज हां लाइव और कर रहे हैं क्लास की शुरुआत बहुत ही बहतरीन कंटेंट और एक शांदार प्रैक्टिस सीरीज जिससे की आपके प्रेपरेशन होगी शांदार जांदार उसे हम करें यार्शिया तलत हाम आर्निंग की क्लास नहीं हुई आज स्थोड़ी तबे ठीक नहीं है और उसी वज़ा से हम मॉर्णिंग में क्लास नहीं ले पाए थे बट अभी थीक फिल के इसलिए यूट्यूब की क्लास में मैं लाइब आया हूं अप लोगों के बीच प्रिप्रेशन जब आप करेंगे जब आप प्रैक्टिस करते हैं और प्रैक्टिस करते हैं इतने आप परफेक्ट हो जाएंगे कि आपकी तैयारी में आपको इतना कॉन्फिटेंस आजाएगा कि एक्जाम फिर चैक कभी भी क्यों नहों आप उसके लिए हमेशा रहेंगे तयार हमारे साथ में कौन आचुके हैं स्वापनिल है सूरज दीपानजली कांता गुर्जर सत्यम स्वापनिल शुभं सो गुराफनून सभी को सभी को गुराफनून ग देता हूं एक क्लास हमारी अभी शुरू हमने करी है थ्री पीम पर आज हमारी होगी और थ्री पीम के बाद में अगली क्लास होगी फाइफ पीम पर थ्री पीम और फाइफ पीम तो यह जो थ्री पीम पर क्लास होने वाली है यह तीन बज़े कौन सी क्लास होगी ध्यान से और 5 बजे फिर क्लास होगी Special Session में यहां पर हम क्लास कर रहे है Political Theory टीक है Morning में जो होने वाला मौर्निंग में भी हम करने वाले थे तब ठीक नहीं थिस्वान अभी यहां पर करेंगे और 5 बजे Special Session में आप लोगों खिलिए हम Western पॉलिटिकल थिंकर वाला सेशन शुरू कर देंगे में यही इसका या तो यहां पर हम वेस्टन पॉलिटिकल है यहां पर थियोरी है दोनों में से को एक है लेकिन आपके यूनिट वन और यूनिट टू हम पैरलल करा रहे हैं आप इसी को समझ ले और तीन बजे और पांच ब को हमने आपको दे दी है अब बात हमारे बसकी कर लेते हैं मेरे दोस्तों हमारा न्यूज ए 15 बैच जो हम में आप एड़ान हो सकते हैं यहां पर हम पढ़ रहे हैं इंडियन फॉरेंड पॉलिसी और यहां पर हमारी क्लास चल रही है यह जो चलेंगी वह यूनिट नमबर सेवन नाइन और यूनिट नमबर टेन तीन यूनिट का यह मुच्वल कोर्स आएगा आप इसके उपर आकर के लाई प्लास ले सकते हैं ठीक है तो नहीं यहां पर नहीं होगी क्लास जो होने वाली है वो होने वाली है दस तारीक जो अपने प्लास की तो आज तो तीन और 5 बजे हमारी स्पेशल सेशन है इंडियन पालिटिकल को च चाहिए करें नेट जेरेफ के सुटेंट को पढ़ाता हूं पारिक 10 मेरा रेफरल कोड है तो दोस्तों यहां तक ही बात रही हमारे पास में अब हम आगे बढ़ रहे हैं तीन बज़े यहां भी नहीं होगी तीन बज़े हम जो क्लास करेंगे वो देखते हैं फिर कब या तो नेक्स मन से करे पेपर तू यहां को पेपर होन और पेपर टू दोनों अवेलेबल हैं आपको 12 महीने के सब्सक्रिपशन pior 2 महीने एक्स्सा मिल रहे हैं और 6 मंत के सब्सक्रिप्शन पर दोमेने कोड है जिनको बच्चों पे सबसे ज़्यादा विश्वास है पेपर वन और कम्प्लीट पेपर टू इसमें आपको पढ़ने को मिले का ध्यान रखीएगा यह पेपर टू का हंड्रेड परसेंट से लिबस कवरेज मैं कराऊंगा बड़ आपको ध्याने रखना है कि मिनिममम 12 या 24 मंत के सब्सक्रिप्शन में ही जॉइन करना है तो रेफरल कोड बता दिया है आगे बढ़ते हैं आपको दो जो फीचर मिलने वाले हैं एक आपका आइकानिक का एक आपका प्लस का तो दोनों के फीचर्स आपके सामने विजेबल हैं बाद में इसको और ज्यादा हम अ करिए क्लास को शेयर करीगा इस मेरी एक्चली आज थोड़ी ठीक नहीं है तो इसी वजह से मैं थोड़ा साज हलका सा लो फील कर रहा हूं बट आप लोगों की जो एनरजी है उसमें मेरे को विश्वास है कि उस एनरजी से मैं भी बहुत पॉजिव हो जाओंगा आप बस ए अब चली गईज फिए ठीक है आप लोग शेयर करेंगे और मैं क्लास को बढ़ाता हूं आगए आज थोड़ा सा नय मॉडूल में क्वेश्टन आपके लिए लाया हूं आज आपके लिए देखो question होगा question का answer होगा और आज की class में सबसे बड़ी बात है कि type format में ही explanation भी आपको देखने को मिलेगा तो class में ही आपको यहां पर explanation भी available हो जाएगा तो अभी आपकी class आज बहुत खास होने वाली है एकदम नए और शांदार module में class लेके आए है question का standard आप लोगों को पता ही है कि हम किस standard के questions को follow करते हैं तो साथ ही हो मैं कर रहा हूँ शुरुवात आज की class की लीजिये तो आज का पहला सवाल आप लोगों की screen के उपर ये रहा इस socialist state believes that the state एक समाजवादी राज्ये विश्वास करता है कि राज्ये को अधिक से अधिक कार्य दिये जाएं कम से कम कार्य दिये जाएं नकारात्मक कार्य दिये जाएं और कोई कार्य नहीं दिया जाएं socialist state के बारे में ये बात है socialist state के बारे में सवाल है आप लोगों को इसको answer करना है बताइए क्या इसका correct answer आपको लगता है चारो option आपके सामने हैं I think मैं स्क्रीन से हटूं भी तो आप चारो options को ठीक से देख सकते हैं बताइए दोस्तों क्या इसका correct answer आपको लगता है कि इसका correct answer क्या होना चाहिए एक समाजवादी यह नहीं जो socialist state होता है वो क्या believe करता है मतलब उसका काम करने का तरीका कैसा होता है socialist के बारे में यहाँ पर clear सवाल पूछा गया है आपके जवाब नहीं आ रहे हैं I think मुझे window refresh करनी चाहिए maybe वीडियो को like करते चलीगा वही like share साथ साथ में होते रहें तो class का कुछ अलग मज़ा रहेगा देखिए दोस्तों सबसे पहले अगर हम answer की बात करें तो सबसे पहले देखिए कि जो समाजवादी राज्य होता है जो socialist होता है socialist क्या काम करता है समाजवाद में राज्य बहुत ज़्यादा powerful हो जाता है राज्य बहुत ज़्यादा active हो जाता है और वो सारे के सारे role को play करने की कोशिश करता है और इसके विपरीत इसके opposite जो capitalist state होता है जो हम कह सकते है उसे जो पूजीवादी राज्य होता है पूजीवादी राज्य की मूल धारना यही होती है कि वो न्यूनतम involvement less is fair का आपको सद्धानत पता होगा less is fair में हस्तक्षेप की नीती वो पालन करता है तो उसका विपरीत होता है समाजवादी तो answer तो हमारे को एकदम clear दिख जाना चाहिए ए अधिक से अधिक कार्य दिए जाने चाहिए to be given more and more work कोई doubt वाली बाती नहीं है इसका एक बार explanation देखते है मेरे दोस्तों correct answer ए आपको लोगों को समझ में आ गया दिखे लिखा क्या है समाजवादी राजजी को सकारात्मक भलाई का उपकरण मानते हैं जो समाजवादी होते हैं वो समाजवादी राजजी को क्या मानते हैं सकारात्मक भलाई का उपकरण मानते हैं तता समाज के धनी वे निर्धन वर्गों के बीच की खाई को यथा संभव कम करने पर बल देते हैं बात समझ पारें उसको कम करने पर यह क्या करते हैं बल देते हैं इसके लिए वे उत्पादन के साधनों तथा वस्तुओं की विनिमे वे वित्रण पर सारवजनिक स्वामित्व प्रतियोगिता की समाप्ति सामाजिक न्याय आदि के व्यक्तियों की अपेक्षा राज्य के कारेक्षेत्र को अधिक व्यापक और विस्तृत करना चाहते हैं साब बात समझ में आ रही है कि यह इसका अंसर मिल गया से आपको देखिए यहां पर है कि व्यक्ति की अपेक्षायने individual की बजाए इनकी कोशिश क्या होती है कि वह हमेशा प्रयास यह करते हैं कि जो राज्य है राज्य को अधिकाधिक कार्ये दे दिया जाए इंड़िजूल को फ्री रखा जा है individual को back foot पे डाला जाए तो अगर यहां पे आप answer देखना चाह रहे हैं it is to be noted that the socialist wants to burden and expand the scope of work of the state more than that of individual ये राज्य पे ज्यादा बोज डालना इनकी प्रवर्ती है ना कि individual को ज्यादा कारे दिया जाना तो समाजवादी से लेकर कि ये पहला सवाल आप लोगों को मैंने कराया पहला सवाल अगर समज़ाया तरीके से समज़ाया तो thumbs up साथियों को जोड़ने की प्रक्रिया शूरू कर दीजिए पहला सवाल हुआ है और आज आप लोगों शेयर बैक्टूबे करेंगे तब क्लास का रहेगा और मज़ा दोस्तों अगले सवाल पर चलते हैं इस सवाल का एक बाइस स्क्रीन्शोट अगर आप लेना चाहें इस से explanation का तो screenshot available है आप एक बाइस का screenshot ले लीजेए I think screenshot आपने ले लिया होगा अब मैं बढ़ता हूँ आगे अगले सवाल को ले करके पताईए the author of On Liberty is On Liberty के लेखक कौन है On Liberty के लेखक कौन है सर बताईए On Liberty के लेखक कौन है What is the correct answer Questions आ रहे हैं बहुत ही बड़ी आवाले अब आप बताएं Answer आना शुरू हो चुके हैं कि नहीं अभी तक तो answer आए नहीं है Second number question का अरशिया ने answer दिया है सबसे पहले अरशिया कह रही है C Back to back answer आ रहे हैं Back to back answer आ रहे हैं On Liberty के writer कौन है Participation back to back होना चाहिए भई Participation होना चाहिए आप सभी लोग participate करेंगे तब class का कुछ मज़ा आएगा देखी दोस्तों सबसे पहले जान लीजिए On Liberty के जो writer है JS Mill C इसका सही answer होगा John Stuart Mill John Stuart Mill is the writer of On Liberty क्या detail है Highlighter लेते हैं और उसके बाद में देखते हैं कि क्या कुछ विशेश आपकी लिए यहाँ पे available है Correct answer is C लिखा है व्यक्तिवाद और स्वतंतरता के महान उननायक JS Mill ने अपनी स्वतंतरता की संगलपना अपने प्रसिद निभंद On Liberty On Liberty 1859 के अंतरगत प्रस्तूत किया था किसी ने भी इसको 1971 लिखा था 1971 नहीं है 1859 है ध्यान रखिएगा 1859 के अंतर प्रस्तूत किया मिलके अनुसार मानव व्यक्तित्व के विकास के लिए व्यक्तिगत स्वतंतरता सर्वता आवशक है तो कौन सी स्वतंतरता को सर्वता आवशक माना freedom under his famous essay on liberty 1859 and lastly therefore he argued therefore he argued that the freedom of the individual is essential for the happiness and the prosperity of the society क्या clear हुआ content sir एक ही सवाल में कितने सारे question आपको देखने को मिल रहे हैं on liberty कब लिखा गया 1859 में लिखा गया यही क्लास की इंटेंसिटी होती है सर यही क्लास का मज़ा होता है इंडेफ्ट content को पढ़ने और पढ़ाने का पसंद आ रही है तो अपने साथियों को बोलो आजा 50 प्लस की क्लास अपनी रेगुलर रहती है पंदरा बीज बच्चे शाद दौपैर का आराम कर रहे हैं यहां तो उनकी भी लगता है मेरी तारह थोड़ी ठीक नहीं होगी लेकिन आप उनको जगा लो जब मैं आ गया तो उनको भी आ साथ में ले आई है ठीक है तो यहां पर यह डीटेल का स्क्रीन शॉट आइटिंग आपको ले लेना चाहिए मैं आपको स्पेस दे रहा हूं टेक श्क्रीन शॉट ऑफ दिस्माइडिया फ्रेंग इतने जो एक्स्लेनेशन आप लगों को मिलेंगे आप विश्वास करी आपके पास बहुत अच्छा कंटेंट इकठ सब्सक्राइब अगला सवाल फैबियन सोशलिस्ट बिलीव दाट फैबियन समाजवादी मानते हैं पहले तो जानना होगा फैबियन समाजवादी होते क्या है बट वो क्लास को जब मैं क्वेशन को एक्स्प्रेंग करूँगा बैना वुड इंफॉर्म की इसका करेक्ट आं बताए सोपमेल कह रहे हैं कि सब लोग लाइक करो बिल्कु सही बात है जितने लाइव है उससे कम लाइक है इसका मतलब या तो आपको पसंद नहीं आ रहा है तो मैरी तब्य ठीक नहीं है दागो लग रहा से तो जोश में बोलो मैं मैं बोल रहा हूँ आप लोग पढ़ते ने सी दिया है सुपर संडे है कह रहे है कौन कह रहे है सुपर संडे है तो हमारी क्लास भी सुपर संडे में चल रही है चिंता मत करो ठीक है हमारी क्लास भी सुपर संडे में चल रही है मुझे तो यह पता भी नहीं था क्या संडे है चांस की बात देखिए हमें तो यह आइ में उत्राखंड PCS के एग्जामिनेशन में और आपके जो 36 गड़ PCS के एग्जामिनेशन में ये तीन एक्जाम में ये सवाल एजटीज कॉपी पेस्ट हुआ है कि फेबियन समाजवादी की आइडियोजी क्या है फेबियन सोशिलिजम क्या होता है इसकी आंसर को अगर हम यहां तो मंडे टो फ्राइडे सेटेडे संडे डेली क्लासे लेते हैं आप लगों के लिए तो आपका सुपर संडे हम मना रहे हैं ठीक है अब देखिए इसका एक्स्प्लेनेशन करते हैं सबसे पहले जान लीजिए इसका करेक्ट अंसर होगा ए धीवापन अवश्वम्भ हो गया फर्स्ट फॉल हम इसको पढ़ लेते हैं दमोमेंट बिगन विद फांडिंग फ़ाइब इन सोसाइटी ऑन जनुरी फॉर्थ 1884 तो फैबियन समाजवाज जो था वह फैबियन सोसाइटी की स्थापना से शुरू होता है और फैबियन सोसाइटी की स्थापना कब होत है चार जनुरी 1884 को क्लियर है फैबियस ये जो फैबियस ऐसे डानेम आफ जनरल ऑफ एन एंशयंट रोम यह जो फैबियन वर्ड आया है यह फैबियस वर्ड से आया है और फैक्ष वर्ड कॉन थे जो रोमन साम्राज्य में जनरल हुआ करते था आर्मी का अध्यक्षग आर and stated that the Fabian Society was an organization of a socialist whose aim was to liberate land and industrial capital from the individual and class ownership and to make the society as its owner for the common good society has to be recognized. अन्दोलन चार्ज एन्वर उस्टाइटी को फैबियन सोसाइटी की स्थापना से आरंब होता है फैबियस प्राचीन रोम का एक सेनापती का नाम था यह देखो बहुत बहतरीन डीटेल आप लोगों के लिए आ रही है 1887 में सोसाइटी ने अपने आधार अपने बेसिक्स की घोशना किये और बताया कि फैबियन सोसाइटी एक समाजवादीयों का संगठन है तो फैबियन सोसैटी क्या होगे एक का सवामी बनाकर समाज को पुणा संगतन करना है अब स्क्राइब करेंगे तो क्या वो काम है क्या वो मिनिट दो लगेगा एक लंबा प्रोसेस होगा क्यों नहीं होगा तो देमापन। शंभावी है आप कोई भी बड़ा लक्ष अगर आगे लेकर के चलना चाहते हैं तो आपको Fabian Society कहती है कि हमको जितना भी इंडिविजुल्स के पास में संपत्ती का संकिंद्रन है हम क्या करेंगे उसका बटवारा कर देंगे पूरे समाज में यानि की पूरा समाज ही उसका मालिक होगा तो एक्वालिटी क्रियेट होगी और रियल सोशलिज्म वहाँ पर तयार हो जाएगा रियल सोशलिज्म वहाँ पर तयार हो जाएगा बात समझ रहे हैं वह रियल मैं अगले सवाल के तरफ बढ़ रहा हूं दोस्तों बताईए गिल्ड सोशलिजम गिल्ड सोशलिजम is a middle way गिल्ड समाजवाद एक मध्यम मार्ग है किसके मध्यम मार्ग की बात हो रही है गिल्ड समाजवाद एक मध्यम मार्ग है किसका गिल समाजवाद किसके बारे में बात करता है बताइए जानेतंत्र और समाजवाद के बीच का मध्यम्मार्ग है समाजवाद और माकसवाद के बीच में समुवबाद और शमसंगवाद के बीच और माकसवाद और राज्य समाजवाद के बीच किनके बीच का ये difference create हो रहा है विशाल कहां चला गया भई विशाल बाए करके कैसे गया है गिल्ड सोशलिजम को लेके सवाल है आंसर बताएंगे राज्य समाजवात के बारे में क्या बात यहाँ पर हो रही है चलिए हम इसका correct answer आपको बताते है फरस्ट फॉल जानिये सर यह इसका correct answer होगा C जो गिल्ड सोशलिजम आया था यह था कि इसके बारे में तो बताएंगे बटा आप यह समझ लीजिए कि उसने माफ कीजेगा बात समझ रहे है C इसका correct answer होगा अब मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि इसका explanation क्या है आपको जैसे मैंने भी फैबियन समाजवाद कहां से आया इंगलेंड और इंगलेंड के बाद में अगर हम शमिक संगवाद की देखेंगे लेबर यूनियोजम तो यह कहां से आ है France इन दोनों की यूज जो विशेश्टाओं को characteristics को जब हमने mix किया इन दोनों को मिलाया तब आपक क्या तयार होता है गिल्ड socialism तो गिल्ड socialism किन दो चीजों का मिश्रण है यह बात आप लोगों clear हो चुकी है गिल्ड socialism किन दो विचारों का mixture है क्या यह clear है आप लोगों को yes or no कि दोस्तों यह हो गया है अगले सवाल पर आजाएए फासिजम सपोर्ट वर्ड वार्स ऑन दे ग्राउंड डाट फासिवाद विश्वयुद्धों का समर्थन करता है इस आधार कि किस साधार पर करता है दोस्त किस आधार पर जो जो युद्ध के बड़े पेमाने पर जनहत्या नहीं है युद्ध सही उदेशों के लिए लड़े होते हैं युद्ध स्वाभाविक हैं और उपियोगी भी धर्म के विस्तार में सहयक होते हैं फासिवाद की साधार पर समर्थन करता है युद्धों का अच्छा में एक बार शाषी का स्क्रीन शाट ले लो गई इसका स्क्रीन शाट ले लीजिए मैं बिलकुल साइड में हूं और इसके बाद में फिर मैं सवाल लेकर के आता हूं होफुली ले लिया होगा स्क्रीन शॉट ये लीजिया अग्लाजी ये सवाल आपका वापिस आ गया है सवाल पढ़ियो और बताईए क्या अंसर आ रहा है शुबम चौहान सी बता रहे हैं सत्यम दिक्षित सी कह रहे हैं कमलेश बी हरीश मुरल डी क्या इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों सबसे बहले जान लीजिए कि जो फासिवाद होता है फासिवाद की माननेता होती है कि युद्ध स्वाभाविक हैं और उप्योगी भी आप ज़रा सोच करके ही तो देखो कि जो फासिवादी होगा, फासिवादी कभी भी क्या उसको जन हत्या नहीं ऐसा हो सकता है क्या, क्या युद्ध में जन हत्या नहीं होगी, पॉसिबली नहीं है, युद्ध सही उद्धेश युगरी लड़े जाता है, फासिवादी के लिए उद्धेश सही गलत माइन नहीं युद्ध माइने रखता है और यहां पर लिखा युद्ध स्वाभाविक है और उपियोगी भी तो उनको लगता आप विसे यार वार तो होंगे ही बिना युद्ध के पॉलिटिक्स पॉसिबल नहीं है उसका करेक्ट अंसर होगा मेरे साथियों सी एक बार देख लीजी क्या आती है दिखिए लिखा क्या है मुसोलीनिंग के बारे में लिखा है मुसोली राइच नाट फासिजम भीज़ीव आ युद्ध ऑप लोगों के लिए इसको हाइलाइट human power to the highest peak and gives evidence of the prosperity of those who have the courage to face it therefore all international all international associations and communities are against fascism याप देखिये मुसोली नी क्या लिखा कि फासिवाद का विश्वास है कि सर्वकालिक शांति ने तो संभव है नहीं उपयोगी है युद्ध ही मानवी शक्ति को उच्टम शिखर पर पहुंचाता है और उन युद्ध नहीं कर सकता युद्ध जो जीतेगा वो पाएगा जिसकी लाठी उसकी भेंस इसी लिए सब अंतरसंग समुद्धा फासिवाद के प्रतिकूल है इसका स्क्रिंशॉट ले लिजिए सरी मुस्वलनी का स्टेट्मेंट फासिवाद को ले करके है और यह आप लोगों को यह जो तरीका आज हमने लिया है डीटेल्ड एक्स्प्लेमेशन का आप लोगों को क्या यह तरीका पसंद आया है आप मुझे बताए या फिर एक्स्प्लेमेशन का वही पुराना तरीका हम रखें जैसा हम नैचुरली करते हैं क्योंकि इसमें देखिए वर्क बहुत लगता है हर एक स्लाइड को प्रिपेर करने में तो अगर आपको पसंद है तो मुझे थमस अप करके बताईए या कमेंट करके बताईए और इसमें क्या इससे कंटीन्यू करें या तरीका बदला जाए मैं आपके कमेंट्स की तरफ नजर है मेरी लाइक शेयर होता ही रहना चाहिए उसमें तो कोई कि बार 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 बोलने वाली बात ही नहीं है और अच्छे तरीके से हमने इस काम को हमको कंटीन्यू करना है क्लियर रहेगा चली दोस्तों अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं बताईए दा ओथर ऑफ दबूक ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स इस ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स पुस्तक के लेखक कौन है ग्रामर ऑफ पुस्त इस एक्स्प्रिनेशन वाली बात है नहीं ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स यह तो हर कोई बता देगा यार असल में क्या है इसके अंदर आपको सबसे ज़्यादा बैनेफिट इस बात का होगा कि आप लोगों के पास में स्क्रीन शॉट्स होंगे ठीक है पीडिएफ का तो मिलना कभी पॉसिबल हो कभी नहीं हो लेकिन स्क्रीन शॉट्स अकर डीटेल आपको फिर पीडिएफ की बारबार रिक्वार्मेंट नहीं होगी इसलिए मैं इस पैटर्न को चूज कर रहा हूँ आंसर क्या दे रहे हो आंसर बिल्कुल सही है एच लॉस्की इस दे करेक्ट आंसर सर लॉस्की इसका सही आंसर रहने वाला है ग्रामर अफ पॉलिटिक्स लिखी किसने एच लॉस्की ने लिखी है ये इसका सही आंसर है और ग्रामर अफ पॉलिटिक्स ये बहुत ज्यादा फेमस बुक है तो इसको बारबार बोलने की कहीं जरूरत है ही नहीं अगले सवाल पर कलते हैं सर बताइए एच जी शॉरल वन साइल इस बसी किली हा पर इस आएगा ऐच जी सॉरल इस एच जी सॉरल इस बताइए सर क्या है एक गिल्ड शोशलिस्त एक वरकर वरकर्स वेद शोशालिस्त Fabian was a society actually English translation गरवर है Fabian socialist थे Fabian guild socialist थे क्या थे बताएं ये यूटोपिय सोशलिस्ट थे अब आपको लगवग लगवग ठीक तीक corner पकड़ में आ जाएगा explanation का बताएं क्या लगता है correct answer देखिए दोस्तों ये जो H.G. Sorrel जो थे H.G. Sorrel की विचारधारा जहां पे जाके मिलती है मेरे दोस्तों वो आपका है श्रमिक समाजवाद क्या है सर श्रमिक समाजवाद ठीक है B इसका सही अंसर होगा श्रमिक वो समाजवादी थे नाम ध्यान रखिए H.G. Sorrel ये examination में पूछा हुआ सवाल है और एक बार नहीं multiple times इसको repeatedly पूछा गया है ये सवाल बहुत अच्छा है जोती पाल कह रही है जोती पाल क्या कह रहे हैं भी सर आज आप UP, TGT, PGT वाले question करा रहे हैं थेंक यूपी आरे मैं political science के question करा रहा हूँ आपको अब पता नहीं लगा ये political science के questions है UP, TGT, PGT तो अंदर इसमें समाइथ होई जाएंगे ये किसी भी exam में आ सकते हैं मुझे तो पता नहीं ये UP, TGT में आया basically मैंने जो mainly question उठाए हैं वो set वाले question लिए हैं कुछ important जो मैंने मेरे according सोचे हैं वो questions हैं मैं कोई targeted नहीं आ रहा हूँ आपके अगर suit हो रहा है तो आपको बढ़ाई ठीक है अब देखिए इसको detail देख लेते हैं सर क्या है इसका विशेश बात देखिए फ्रांस में समाजवादी आंदोलन श्रमाधी पत्तेवाद या श्रम संगवाद के रूप में विक्सित हुआ था ये बात समझ लीजिए कि जो फ्रांस में सोशिलिजम आया था उसका बेस श्रमाधी पत्तेवाद या श्रम संगवाद था विश्वला स्क्रीनशॉट में आपको दिला दूँगा पूरा देखिए विक्सित हुआ मूल तह मूल तह यह फ्रांसी सी श्रम आंदोलन की एक धारा थी जिसके अनुसार श्रम संगठन और उनके संग भावी समाज की व्यवस्था के केंद्र होंगे यानि फ्रांस के समाजवाद का मूल भावना यह स्थापित वहां कर ली गई थी उसके उपर वर्ग कर रहे हैं श्रम संगठन और भावी समाज ही जो होगा वो नए समाज का केंद्र बन जाएगा एच जी सौरेल मूलत श्रमाधी पत्तेवादी हैं श्रमाधी पत्तेवाद ने मार्क्स के वर्ग संगर्ष के सिद्धांत को स्वीकार करते हुए ये तर्क दिया कि पूझी वाद के विरोध वर्ग संगर्ष का संचालन और द्योगिक कारवाई के क्षेतर में होना चाहिए राजनीती के क्षेतर में नहीं यानि पॉलिटीशन नहीं करेंगे लेबर इसका संगर्ष का आगाज करेंगी ठीक है इसकी अनुसार समाज में क्रांतिकारी परिवर्तन लाने के लिए उत्पादन के साधनों तदा उप्योगों पर कामगारों और उनके संगठनों का नियंतर न स्थाबित करना चाहिए जिसके लिए आम हड़ताल का तरीका उप्यक्त होगा ध्या तम वे है कि जोर्ज सॉरल ने इसे हिंसा का तरीका बताया ठाल एक अस्का स्क्रीण ट्रहाई कि इप इंगली शोल स्क्रींशोट में अवेलिबल करवाता हूं। है थे इंगलीश वाले सब्सक्राइबें में दिदी जर्म शक्राइबिल करवाँ। ये लिजे in France the socialist movement developed in the form of totalitarianism or labour unionism originally it was a section of the French labour movement according to which the labour organisation and their unions would be the centre of the future socialist social order H.G. Sorrel is basically a patriarchal Marxism Marxism accepted the Marxist theory of class struggle and argued that the class struggle against capitalism should be conducted in the field of industrial action not in the field of the politics तो इसका screenshot अपने ले लिया होगा तो करेक्ट आंसा श्रमज में आ गया कौन हुए श्रमिक संगवादी हुए I think clearly आप लोगों को समझ में आ गया होगा आगे बढ़ते हैं सा अगे बढ़ते हैं सा कालमाक्स के अनुसार राज जी अंतोद गत्वा विलुप्त हो जाएगा क्यों विलुप्त हो जाएगा राज जी क्या समस्य आएगी कि यहां पर श्रेयराज बिल्कुल हां डेली होती है बढ़े कालमाक्स के अनुसार अंतोद गत्वा विलुप्त हो जाएगा क्यों क्या है जिसकी वजह से राज्य की जो काल माक्स ने इस बात को माना है रीजन बताएंगे सर रीजन क्या लगता है आप लोगों को हाँ जी पूजा कुमारी तीन बजे क्लास होने वाली है तीन बजे क्लास होगी पांच बजे फिर होगी ठीक है तीन बजे भी होगी और पांच बजे भी होगी कार्ल माक्स को लेकर के सवाल पूछा गया है आंसर चाहिए सबसे पहले श्रेया राज ने आंसर दिया है बी लेक्सी कितना सही कितना गला तो लाइक करते चलिएगा सेशन गो सेशन पसंद आता रहे तो बहुता दम लगा के नहीं बात कर पा रहा हूँ पर आप इसका मतलब यह नहीं है कि बचके भाग जो भागने की जरुत नहीं है पढ़ने की जरुरत है और बढ़िया तरीके से पढ़िए मेंली भी बताया जा रहा है भाई सहाब अब करें क्या समझो यार देखो सबसे पहली बात मैं उल्टा चलता हूँ सर बॉर्जुआ वर्ग राज्ये का समर्थन नहीं करेगा बताये तो बॉर्जुई सोसाइटी विल नौ सपोर्ट दे स्टेट माक्स तो इमानता है कि राज्ये होता ही बॉर्जुआ वर्ग के लिए है तो जब ये स्टेट में एक दम क्लियरली हमने हटा दिया हो गई नहीं है राज्ये फाल्तु हो जाएगा और अपनी उपियों की तक हो देगा एक बात मुझे बताईए फाल्तु होने का मतलब ये है कि हम उसको इतना आईसोलेट कर दें कि वो किसी काम का ना बचाए लेकिन जो कालमाक्स की थियोरी में क्रांती की बात है क्रांती में तो राज्ये को खत्म करना है उसको फाल्तु छोड़ देना नहीं है कि ऐसी परसिती बना दो कि अपने आप ही वो हार मन ले हार मनवानी नहीं है उसको खत्म करना है तो जब उसको खत्म कर देंगे तो फालतु रहरी की नौबत ही नहीं आएगी उप्योगी ता तो अपने आप ही खो देगा ठीक है तो ये भी option नहीं होगा मजदूरों की तानाशाही के बाद एक नैतिक समाज पैदा होगा पी है वह बहुत कम समय के लिस्तिर होती है तो इसका आंसर को समझने कोशिश करिए इसका आंसर तो होगा अब क्यूं होगा वह आप अगली स्कीन के उपर समझ में आ जाएगा देखिए लिखाए इस इस एक क्लास और्गनाइजेशन एक वर्ग संगठन है सर क्या बोला इसको राजी को क्या बोला वर्गी है संस्थान अर्लीने है वर्गीय संस्थान है जिसका कार्य क्या है पूंजी पतियों के शोशन के कार्य में सहायता करना एक वर्गीन समाज में जहां पर पूंजी पतियों के लिए स्थान नहीं है जहां पर उत्पादन के सब साधनों पर सामोहिक स्वामित पर नियंत्रन है और जहां उत्पादन व्यवस्ता इस प्रकार की है कि कोई किसी का शोशन नहीं कर सके राज जी की आवशक्ता नहीं रहेगी और राज धीरे-धीरे लुप्त हो जाएगा कहने का मतलब एक समाज में जरूरत ही नहीं है वो एक unnatural position के अंदर खड़ा है याद रखेगा है सवाल का उत्तर एकदम चिपका लीजिए रट लीजिए इसका यही correct answer होने वाला है ठीक है अब आप समझ जाएए कि आप्राकृतिक संगठन है आप्राकृतिक संगठन माना है कार्ल माक्स ने State is an unnatural organization इसलिए अपन तो गत्वा विलूप्त हो जाएगा विलूप्त होना और राज्जी को खतम करना दोमें अंतर है अगर हम करें मजदूरों की तानाशाही के बाद में a moral society will emerge after the dictatorship of the workers तो मजदूरों की तानाशाही की बात नहीं है या सर्वाहारा की तानाशाही लिखी जाती सर्वाहारा में किसान भी शामिल होते हैं द्यान लखिएगा तो सर्वाहारा नहीं के मजदूर लिखा फिर भी सही मानने लेकिन जो appropriate most appropriate answer होगा वो इसका answer होगा ए इसका screenshot आप ले सकते हैं हिंडी और इंग्लिश दोनों में detail explanation available है screenshot लीजिए और मुझे बताइए फिरम आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ screenshot ले लिया होगा next question sir nothing against the state nothing against the state nothing beyond the state and everything must be within the state this is a political philosophy of किसका है सरी बहुत ही गजब की परिभाशा दी हुई है शश्री पूछनी सर उप्योगिता का संस्था पक उप्योगिता का उप्योगिता क्या होती है मतला उप्योगिता का संस्था पक कोई क्या से हो सकता है कि क्वेश्चन का अंसर करो सर अच्छा उप्योगिता वाद पूछा है क्या उप्योगिता वाद आप समझातेंगे तीन बची वाली क्लास में आना देखो क्लास चलेगी कर्यक्टर अंसर बताएं सर सबसे पहले इसका कौन बोला ये स्टेट्मेंट बहुत जबर्दस स्टेट्मेंट है सर पर आपकी सोच से परह है ये अगर बता देता हूँ आप जिसको सोचोगे समझोगे थोड़ा सा माइंड लगा हो सब कुछ राज्य के राज्य के बहार को जाने ही नहीं देना चाहता ऐसा कौन सा विचारक हो सकता उसको ये लगता है कि यार जो कुछ है वो स्टेट के अंदर है जितना कुछ है वो स्टेट के अंदर है राज् answer correct answer कर लो देखो राज्य के बाहर सब कुछ छोड़ने की बात देखो अगर माक्स को हम करते हैं तो होगा नहीं क्यों नहीं होगा क्योंकि माक्स क्या मानता है माक्स तो राज्य का अंत करना चाहता है वे राज्य का अंत चाहता है और नहीं चाहता माववाद है माववाद भी अंतिम रूप से माक्सवाद का ही तो विस्तरत एक अपडेटेड वर्जन है तो यहां पर हटा दो अब इन दोनों में से देखो कि कौन सबसे ज्यादा राज्य को स्टेट का दिवाना रह सकता है तो भाई मुसोलीनी ही तो होगा अपने स्टेट अपनी तानाशाही को बरकार रखना चाहता है तो मुसोलीनी मेरे दोस्तों सही आंसर है सी वुड़ीद एक करेक्ट आंसर आज़ेस को सार इसी में मजा है पढ़ने के अंदर इस सलेक्षिन पढ़ने से होगा चीजों को अच्छे तरीके से देखो क्या लिखा है मुसोलीने लिखा है कि फासी वाद आजनेतिक और आर्थिक दोनों क्षेत्रों में उदारवादी सिध्धान्तों के निश्चित पूर्ण रूप से विरुद्ध है वैं समाजवाद के भी विरुद्ध है और यह मध्यम नीती पर आधारित व्यक्तिवाद के भी नाजीवा तता फासीवाद दोनों ही यह देखिए विचार धाराएं हैं फासीवाद कहता है राज्य का सरवोच स्थान है मनुष्य के सब अधिकार राज्य की देन है राज्य को पून अधिकार है कि वैं व्यक्तिकत संपत्ति अथ्वा उत्पादन प्रणाली को नियमित कर सके और आवशक्ता पढ़ने पर व् मुसोलिनी वुड़ बीड़ करेक्ट आंसर और दिसक्वेश्चन मुसोलिनी इस दे करेक्ट आंसर आइटिंग यह हाइलाइटर गलत यूज कर लिया है हमने यलो गलर का हाइलाइटर लेना है ठीक है सर और कुल मिला करके देखिए राज्य को पूर्ण देखो मनुश्य के साब अधिकार राज्य की देन है राज्य को पूर्ण अधिकार है कि व्यक्ति का संपत्ति अत्वा उत्पादन प्रणाली को नियमित कर सके आवशक्ता पढ़ने पर व्यक्ति का संपत्ति का अ मुसोली नहीं इसका सही आंसर होगा ठीक है आगे देखें सर समझ में आया ये अगले पिछला क्यूशन देखें सी मुसोली नहीं क्लियर हो गया दसवा सवाल देखो सर मार्क्सिजम एन फासिजम मार्क्सिजम एन फासिजम आर इन एग्रिमेंट माक्सवाद और फासिवाद किस पर एकमत होते हैं दोनों पर बात करनी है सर माक्सवाद और फासिवाद एकमत किस पर हो रहे हैं राजी की प्रकृति के विशय में धर्म की भूमिका की विशय में युद्धों की उप्योगिता की विशय में किसमें दोनों एकमत हैं सर किसमें एकमत है नेहा शर्मागरी सर स्पेशल सेशन लेना है आप लेना चाह रहे हो कि मुझे कह रहे हो या मुझसे पूछ रहे हो नेहा आपका सवाहल समझ में नहीं आया अभी को स्पेशल कास दूसरी चल रही है आप लेना चाहते हो मुझे कह रहे हो कि सर आपको लेना है या आप पूछ रहे हो कि सर क्या हमें लेना है समझ नहीं पाया आपकी बात में देखिए तो बढ़िया बढ़िया देखिए लाइक करते चलो वीडियो को लाइक करते चलो वीडियो को लाइक नहीं करोगे तो क्या मतलब निकलेगा बता आपको अगर अच्छा लग रहा तो लाइक करो वीडियो लाइक होता रहे, शेयर होता रहे चलिए मैं बताता हूँ करेक्ट आंसर देखिए करेक्ट आंसर होगा about the authoritarian in character of the government सरकार के अधिनायक वादी लक्षन को लेकर के उन दोनों के बीच में सहमती है सर आपको इसकी सहमती बरकरार है, clear रहेगा इसकी सहमती बरकरार है, रास इनकी सरकार के अधिनायक वादी लक्षन को लेकर के देखिए सर, मार्क्सिजम, मार्क्सिजम एन फासिजम are unanimous about the totalitarian characteristics of the government एक अधिकार वादी लक्षन जो सरकार के होते हैं अधिनायक वादी लक्षन जो होते हैं उनके विशह में दोनों एकमत हैं, Marxism believes in the totalitarianism of the proletariat and fascism is a totalitarian concept, fascism believes in one thing, order, discipline and power. For its attainment, the state can sacrifice the freedom and authority of the individual. यानि आदेश, अनुशासन और शक्ति ये तीन शद्धियान रखेगा, आदेश, अनुशासन और शक्ति ये दोनों ही चीजें, ठीक है, कि जो शक्ति है, order, discipline and power, ये दोनों अगर इनको तीनों को पाना है, तो state can sacrifice, क्या, freedom and authority of the individual, वो निजी व्यक्ति के अधिकारों का शोशन कर सकते हैं, बिना किसी तरीके से, ठीक है, बात समझ में आ गई, बिना किसी तरीके से, बिना कोई रोक्टो के, उसको आगे बढ़ाया जा सकता है, तो अधिनायक बाद के लक्षान एकदम समझ में आ गए, दोनों की क्या similarity है, माक्सवाज जो होता है, वो सर्वाहारा की तानाशाही की बात करता है, the dictatorship of the proletariat, लेकिन जो fascism है, fascism believe करता है, order, discipline and power में, और इनको पाने के लिए, निजी व्यक्ति के समस्त अधिकारों को खत्म किया जा सकता है, जोती पाल, thank you very much, अगर class आप लोगों को पसंद आ रही है तो, ठीक है, ये आप लोगों के content रहा, ये आप लोगों के question रहे, आगे बढ़ते हैं सर, next question दिखते हैं, liberal philosophy of political development emphasizes राजनितिक विकास का उदारवादी दर्शन किस पर बल देता है, बात ये समझिए, राजनितिक विकास का उदारवादी दर्शन बल देता है, किस पर, and economic growth and stress management on human rights on institutional organization, आर्थिक विद्धिपा, तनाव प्रवद्धन पर, मानवादिकारों पर, संस्थी करण पर, किस पर enforce जदा फोर्स रहेगा सर, राजनितिक विकास का उदारवादी दर्शन, सवालों के intensity बहुत गजब की है, अब आप लोग हैं कि कितना इसको focus कर लेते हैं, देखिए, कहा एक कहा ऐसा जाता है कि सूरज जो होता है न वो प्रकाश भरपूर देता है, खूब अच्छे से प्रकाश जेता है, पुरी धरती को प्रकाश जेता है, उसको अगाली दोगे तो भी वो light देगा, उसको अगर सम्मान दोगे तो भी वो light देगा, लेकिन अगर आपने अपनी खिड़किया बंद की हुई है और खिड़किया बंद करके परदे भी लगाये हुए है ना तो लाइट आप कुछ भी कर लो दिन के बारा बज़े भी रात के बारा बज़े वाला माहौल आपके गम्रे में रहता है बात समझने वाली ये है कि ग्यान बहुत जगा बहुत अच्छे तरीके से मिल रहा है हम उसे किस तरीके से अटेंड कर रहे हैं हम उसको कितना एब्जॉब कर रहे हैं कितना उसको सीख पा रहे हैं और कितना उसके लिए रेस्पेक्ट मन में ला पा रहे हैं विश्वास करिए, ग्यान कभी व्यर्थ नहीं जाता है, आप जितनी मेहनत करते हैं, आपको नेचर उसका 10 टाइम्स देता है, एक छोटा सा बीज जमीन में पढ़ता है गिहूं का, तो वो भी पचासों ने गिहूं आपको धरती देती, आप धरती को एक बीज देते हो, धरत बेकार नहीं जाती, नहीं जाती, नहीं जाती, ये मेरी लाइफ का आजमाय हुई बात मैं बोल रहा हूं मेरे दोस्त, ये सुनी-सुनाई बात नहीं है, ये experience की हुई बात है, आपको आज अगर लगता हो कि यार, बहुत struggling हो रहा है, बहुत परेशानी हो रही है, कितना माली होता है, कि माली सीचे सौ घड़ा रितु आये फल होए, ठीक है, तो आप लोग बस अपने बगीचे को सीचते रही है, रितु आएगी, फल बनेंगे, आप लोग सक्सेस्फुल होंगे, इस बात को ध्यान में रख लीजिए, अब सवाल करिए सर में सवाल का जवाब प बल देते हैं, वो एकनॉमिक ग्रोथ के उपर बल देते हैं, आर्थिक सम्वर्द्धी पर उनका सबसे ज़्यादा फोर्स होता है, आर्थिक सम्वर्द्धी पर, आप देखिए, उदारवादी, यानि लिब्रल, यानि उसका जो एकनॉमिक अस्पेक्ट होगा, डैट वोड आगे लेकर के जल्द बढ़ते हैं, आप देखिए, बिल्कुल महनत करिये, महनत करिये, आप सभी लोग, सभी लोग successful होगा, पलिटिकल साइंस में तो आप लोग प्रॉबलम में नहीं आएंगे, मेरा प्रॉमिस आप लोगों से, इकनॉमिक ग्रोथ होता कहा है, तो देख इस अधी ब्रिटी, इस एपनॉमी और chrom आखिए, और कोहरिंस ऑफिट्रीश Cancer अधिर एंट इस ऐंड वंडॉमिक तो अधिर विलूमिक एंट देख लिटी आप सी सिटी आप मींशेंस में thy इसका इसका थोड़ा सा हमारा मिस्टेक यहां पर हो गई है यहीं आर्थिक संब्रदी नहीं जाएगी यह जाएगा संस्थी करण के उपर इंस्टिशनलाइजेशन ठीक है इंस्टिशनलाइजेशन वुड़ बीड़ करेक्ट अंसर एक्चली अगया दो क्यूशन आमने सामने थे थोड़ा सा मेरे को कंफ्यूजन हो गया बात समझे राजनेतिक विकास में उदावे दर्शन संस्थी करण पर बल देता है यह आंसर इ सकते हैं सर इसका स्क्रीन शॉट एकदम क्लियर ली इसका ले लीजिए और पढ़िए समझ ही अच्छे से कि साब जी बिल्कुल आप सही कह रहें डी इसका सही आंसर होगा वह लिखने में एकनामिक ग्रोथ में लिख दिया करेक्ट आंसर इसका डी होने मारा है कि आगे बढ़ते हैं दोस्तों मुझे लगता अगले सवाल पर बढ़ना चाहिए सवाल बहुत अच्छे तरीकी से आगे बढ़ रहे हैं अब देखते हैं अगले सवाल और शेयर होता रहे गाईज एक बार शेयर बैक टूब करो पॉलिटिकल साइंस वालों को यह पता होना चाहिए कि पॉलिटिकल साइंस का सबसे बैस चैनल और सबसे टॉप क्लास यहां पर हो रही है कंटेंट भी हो रहा है आप लोगों के प्रैक्टिस भी हो रही है नेक्स कुशन बताइए सर विच फॉलोविंग पेर इस नौट करेक्टली मैजड इस नौट करेक्टली हूँ जो सबसे दर ट्रिगर पॉइंट होता है उसको क्या पूछा है नहीं है बताइए फासिवाद मुसोलिनी अराजकतावादी बैकुनिन समाजवादी थॉमस मूर बहूलवादी क्रॉप्ट क्रॉप्ट किन पासिजम मुसोलनी अनार्किस्ट है आपके बैकुनिन सोशल थॉमस मूर एंप्लॉरलिजम क्रॉपार्ट किन क्या लगता है सर्ट क्यूशन नमर ट्वलू का अंसर चाहिए सोचो देखो मेरे खेल में अगर आपको आंसर करेक्ट नहीं पता होगा तो अब भी बहुत सारे बच्चे ना Elimination के बेसपी इसका सही आंसर निकाल सकते हो Elimination theory के बेसपी इसका सही आंसर आप ढूंड सकते हो अगर आप अभ्यास करें अगर आप प्रयास करें तो अभ्यास की जीत होती है प्रयास की जीत होगी विश्वास करिये जीत होगी बताइए थोड़ा सा माइन लगाईए फासिवाद मुसोलणी मैच है के नहीं है तो ये लीजिए ये आंसर नहीं होगा क्योंगी मेज है आपके बैक्वीन एनार्किस्ट था सर करेक्टली नहीं करेक्टली मैजड इसली आंसर नहीं होगा थॉमस मूर तो शोशलिस्ट रही दुनिया जानती है अब बचा कौन क्रॉपाट किन च्रॉपाट किन मैज नहीं है so that this would be the correct answer मेरे साथ यो क्रॉपाटकिन जो है क्रॉपाटकिन बहूलवादी नहीं है बलकि क्रॉपाटकिन एक अराजक्ता वादी है इसके बारे मैं भी पूरी डीटेल देता हूं सर मैं ठीक है यहां पर क्रॉपाटकिन होगा अमित तेवारी बहुत बढ़ी आपने आंसर किया है बढ़िया बढ़िया अभी क्रॉपाट किन को कहां ले जाएंगे आप आरा जटावादियों में इसका डीटेल एक बार एक्स्प्लेनेशन देखा जाए देखिए दोस्तों इसका एक्जेक्ट आंसर कहां पर लिखा देखिए इस नोट वर्दी दाट पीटर क्रॉपार्ट किन वाज रुशियन रिवॉलूशनरी थिंकर थीक है सर काम्यूनिस्ट अनार्किजम देखिए ध्यातव है कि पीटर क्रॉपार्ट की रुसी करांती कारे वीचारक था जिसने साम्मे वादी आराज जक्ता के सिद्धान्तों का प्रभाव शाली विवेचन प्रस्तुत किया था आपके सामने पूरा डीटेल है सर ठीक है और बहूलवाद को कहां से आया प्लोरलिजम का ये खिये क्रॉपाटकिन के बारे में भी डिटेल दे दिया इसने और हमने और बहूलवाद के बारे में भी डिटेल दे दिया तो क्रॉपाटकिन की डिटेल रही है बहूलवाद की डिटेल रही है कि 19 वी शताबदी में जर्मन समाश शास्त्री ओटो भी गायर की और अंग्रेज इतिहासकार F.W. Mettland को राजनितिक बहुलवाद का जन्मदाता माना जाता है अब यह सवाल बन सकता है कि किस विचारक को किस विचारक को राजनितिक बहुलवाद का जन्मदाता माना जाता है तब आप लिख लिजेगा F.W मैटलेंड जो की अंग्रेज इतिहासकार थे यानि ब्रिटिश हिस्टोरियन थे और उट्टावी गायर की हुआ से जर्मन सोशियलोजिस्ट उट्टावी गायर की जर्मन सोशियलोजिस्ट उट्टावी गायर की एंद इंग्लिश हिस्टोरियन F.W. Mettland is considered the father of the political pluralism detail समझ में आगया सर विकास कुमार विकास कुमार चिंता नहीं करो भाई क्यों नहीं पढ़ाई कर पा रहे हो तुम पहले भी आये वह क्लास में तो बढ़ा नाम शायद पढ़ा पढ़ा लग रहा है थोड़ा सा फोकस जो के अप्रोश बनाओ और एक्जाम के पहले नर्वस होने की जरूरत नहीं है एक दिन दो दिन तीन दिन लगातार सको पढ़ने में दिक्कत है तो अनकेडमी आपके लिए बैस सवीशन है डोंट वरी प्लिटिकल साइस में प्राउब्लम नहीं आएगी मेरा प्रॉमिस तुम्हार से क्लास में बस रेगुलर रहो ठीक है आप देखिए सर यहां तक बात समझ में आई तो इसका स्क्रीन शॉ स्क्रीन शॉट ले लो सर स्क्रीन शॉट लीजिए जनाव इसका ओट्टा वी गायर की और इसका नाम ध्यान रखना FW मैटलेंड यह दोनों कहां से थे पहले बात देखो गायर की जो था वह समाशास्तर समाशास्त्री था जर्मनी का और मैटलेंड अंग ब्रिटिश थे औ और सो एक हिस्टोरियन थे क्लियर है स्क्रीन शॉट्स अपने ले लिया है अब बढ़ते हैं आगे आगे आजओ अगले सवाल की तरफ question number 13 which one of the following is not a principle of a parliamentary government in a democracy इतने शांदार मिक्स क्वेशन आ रहे हैं न मतलब मज़ा आ रहा देखू आप which one of the following is not highlight करने वाली चीज क्या है is not a principle of a parliamentary government in a democracy एक जनतंत्र में एक जनतंत्र में संसदिय सरकार का कौन सा एक सिधान्त नहीं है कौन सा एक सिधान्त नहीं है वीरों जवाब दो और जो नए मेरे दोस्त आ रहे है क्लास को शेर लाइक करते रहो continue शेर लाइक बरकरार रहना चाहिए क्लास का यही मज़ा है पढ़ते रहो सीखते रहो बस लर्निंग इस है नो lifelong process है ग्रैट्वल प्रोसेस है पढ़ने वालों के लिए पढ़ाने वालों के लिए भी lifelong process होता है बहुत से लोग है जान रहा हूं इन दिनों में बहुत सारों को मेचारे दीख सीखने करती बहुत धीम होने लोगों के बट सीख रहे हैं अभी अभी तो कलेक्टिव रेस्पॉंसिबिलिटी अफ देग्जीकुटिव उनिवर्सलिटी अफ लेजिसलेटिव फॉस्ट प् फंडामेंटल राइट कॉंसा नहीं है सर सोचो कॉंसिटूशन का बहुत शांदर सवाल ही है करेक्ट अंसर क्या लगता है कि चलो देखो समझने की कोशिश करो सबसे पहले पहले तो मैं बताता हूं करेक्ट अंसर क्या है करेक्ट अंसर होगा यह मूल अधिकारों की न्याइक प्रतिबूती आप मुझे बताओ फंडामेंटल राइट को सिक्यारिटी कॉंसिटूशनल रेमेडी दी हुई है या जुडिशल रेमेडी दी हुई है आप थोड़ा सोचो समझो और मुझे जवाब दो आर्टिकल नंबर 32 और आर्टिकल नंब 226 यह सुप्रीम कोर्ट की बात करता है यह हाई कोर्ट की बात करता है यह कौन से हैं सर्फंडावेंटल राइट के लिए तो फिर काउंटी नहीं करेंगे अभी तो हम अगर आर्टिकल 32 को देखें तो 32 समवयधानिक उपचारों का दिकार देता है या न्याइक उपचारों कि दूबकर में मज़ा है इस तरह के देखो सबसे पहले अब यह देखो कि का repalyka का सामुटार्दाईत्व होता है की नहीं होता है पारलियम tara क्हार्यक में डैमोक्रेसी में अगर एक उलमेस इन्तर बलग इस प्राइमर्स इंटरा पैडिक वोता है और सही होता न्याई प्षित नहीं सब्सक्राइब और लीगल राइट में और लीगल राइट में फर्क है मेरे दोस्तों फंडामेंटल राइट लीगल राइट नहीं होता है तो न्याईक प्रतीबूती नहीं है सो दाट इट वुड बी दा करेक्ट आंसर एक्स्प्रेनेशन देख लीजी आपके सामने हिंदी वाला पहले देखते हैं संसदात्मक सरकार उसे कहते हैं मंत्री मंधल के समस सधसिवेक्तिकत रूपसे तथा व्यवस्था प्रति अत्मक क्योंकि मंकरी मंधल का आंसर यह राएऊ ख्यातव है कि मूल अधिकार कि नियाईक प्रतिभूतियां संसेजी सरकार का सिद्धान्थ नहीं है ये इसके इंग्लिश वर्जान आपके सामने है स्क्रीन्शोट आप ले सकते हैं चलिए अगले सवाल पर आते हैं सर इन्हें प्रैसिदेंशियल सिस्टम गॉवर्मेंट डाट कि इक्जीकिटिव पावफुर्यंटे में कार आप्याड शक्तिशाली होती है क्योंकि क्यों शक्तिशाली होती आढला द monet eight आँ ना तो यूएस से याद करिए अमेरिकी शासन बनाली याद करिए क्यों शक्तिशाली होती है कि शक्तिशाली होने का कारण सोचिए आप थोड़ा दिमाग लगाओगे आपको आंसर मिलेगा क्या कारण है कि अध्यक्षात्मक्ष प्रेसिदेंशियल सिस्टम में गवर्मेंट जो होती है वो पार्फुल होती है शक्तिशाली होने का कारण क्या है और जो भी लोग देखिए जो आफ लाइन देखते ना क्लास को उनसे मैं रिक्वेस्ट ये करूंगा कि आप लोग अभी भी मानलीजे इस्पीड बढ़ा के क्लास देखते हैं आप्शन्स आप करते हैं मेरा बोलना यह है कि आप एक बज़े आईए डेली लाइव लाइव म क्या अंसर दिया है मिक्स आंसर आ रहे हैं सर अब से क्लियर बाद जान लो आज एक बद बताओ हमारी जो गौवर्मेंट है हमारी जो संसदिय सरकार है इस सरकार को एश्रेंस दे दिया जाए कि आप कुछ भी काम करो आपका कारेकल स्थिर रहेगा सर आपका जो टैन्योर है वो फिक्स है यानि आपका टैन्योर एक्दम फिक्स रहेगा आपको कोई हटाने वाला नहीं है तो सरकार अपने आप शक्तिशाली हो जाएगी जब बहुमत में सरकार आती है तो उसकी गिरने का खतरा सबसे कम हो जाता है न्यूनतम हो जाता है कि सरकार के गिरने का खतरा घ इसका कारेकाल स्थिर होता है इसका एक्स्प्रेमेशन देखिए सरेंड में बिखिए अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली में कारेपाले का शक्तिशाली होती है क्योंकि क्योंकि एक्दम क्लियर लिखा है ना सर क्योंकि इसका कारेकाल स्थिर होता है आध्यक्शी सरकार में एक निष्टत आवधी के लिए दोत चप्त किया जाता है उसका उत्तर्दाइट व्यववस्था प्रति न होकर सीधा निरवाचिकों के प्रती होता है वह अपने पद से तब तक नहीं हटाया जा सकता जब तक उस पर महाभयोग नहीं लगाया जाए उसके मंत्री अथ्वा सचीव भी उसके कारिकाल में अपने पदों पर बने रहते हैं यानि मंत्रियों को भी नहीं हटा सकते आप रास्ट्रपति अपनी मर्जी से मंत्री लाएगा मर्जी से मंत्री लगाएगा यह प्रभाव होता है आपके जो आपका का अध्यक्षात्मक्षासन परणाली है जो आपकी प्रेसिदेंशल फॉर्म आफ गॉर्मन्ट है उसके बार लीजिए सर स्कीन्शोट ले लिया होगा अगले सवाल पर आईए सर अकॉर्डिंग टू डाइसी इन्हें फ्रेडरल गॉर्मन्ट डाइसी के अनुसार एक संग्धात्मक्षासन में क्या विशेश्टा होती है दोस्तों बदाइए दोहरी सरकार मंगता है वो स्वतंतर न्यायपाली का होनी चाहिए वो ये कहता है क्या करेक्ट आंसर लगता है सुनिये सर सुनिये करेक्ट आंसर देखिए सबसे पहले डाइसी देखो संग्धात्मक व्यवस्था की बात हो रही है आप सुनिये बात मेरे को फ्रेडरल स्ट्रेक्चर की बात हो रही है फ्रेडरल स्ट्रेक्चर के अंदर आप देखिए कि जो कौन से सबसे बड़ी बात विशेश्था वो मांगता है वो होता है सर देखो अगर को संग भी नहीं होगा तो भी स्वतंतर न्यायपाली का वहाँ हो सकती है विधाईका में इकाईयों के समान प्रतेनिदित वरास्टपदी का मुख्यकारे पालक नहीं सर दोहरी सरकार का होना डायारकी की बात जहां पर आती है दोहरी सरकार डायर की द्वाद शासंदों नहीं कहेंगे दोहरी सरकार कहेंगे ड्यूल गॉवर्मेंट कुल मिला करके यहां पर किन दो सरकारों की बात हो रही है यहां बात हो रही है Central Government या Union Government की प्लस State Government की केंदर सरकार राज्य सरकारों की बात यहां होती है आप इस बात को समझ रहे हैं डाइसी के अनुसर क्या इसकी विशेष्टा आपके सामने पेश्ट की गई है बात समझ बारे हैं सर All of you संगात्मक शासन की बात में दो सरकारे यहां पे आ चुकी है दो सरकारे मतलब इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोहरी सरकार होनी चाहिए इसका explanation जो था वो slide एक्षिन ही दो बार repeat हो गया है कोई बात नहीं मैं समझा रहा हूँ डाइसी यहां पे दो सरकारों की बात करता है वो कहता है केंदर सरकार होनी चाहिए एक राज्य सरकार होनी चाहिए तो सर बता पहले यहां तक का content clear समझ में आया थेंक्यू वेरी मच्श उभं थेंक्यू बेरी मच्श अब देखो अब आप लोगों को देखिए मैं आप लोगों को पहले की शिकायत थी कि सर आपकी class हमारी regular नहीं आ रही अभी हमारी नहीं कर सकते हैं यूट्यूब पे एक चीज चाहता हूं कि हम बहुत ही जल्दी बहुत जल्दी ज्यादा बड़ी बात नहीं है 100 प्लस कितने दिन में पहुंचेंगे हमारे को यह 100 प्लस की क्लास चलानी है लाइव और उसके बाद में हमारा टार्गेट अगला वही 10 टाइम हम प्लस करेंगे बताइए क्या यह पॉसिबल है अभी हम 50 प्लस लाइव पे तो आ चुके हैं हम 5-7 से शुरू किये थे 50 प्लस की लाइव हमारी हो रही ही है आप लोगों का प्यार है अगला टार्गेट है हमारा 100 प्लस का लाइव उसके इस इट पॉसिबल होगा के नहीं होगा बहुत बड़ी बात तो नहीं है अभी आप लोगों को करना है करने वाला कोई और नहीं है आप लोग अपने फ्रेंड्स को बताइए अपने साथियों के साथ में शेयर कर दो हर उस बच्चे तक लास को पहुँचाओ जो पॉलिटि हमारे साथ में जॉइन किया आपको Time fix करके आए he class में आप लोगों को मजऔर और साथ में जॉएन किया अब양ट को information हमारी अगली क्लास की देता हूँ अगली क्लास की information है अगली क्लास हमारी हो रही है तीन बज़े इसके बाद में इसके अगली क्लास हो रही है पांच तिकल तिंकर पस्चिमी राजनितिक विचारक ठीक है यूनिट नमबर टू और यहां पर आप पढ़ेंगे मेरे साथ में यूनिट नमबर वन ठीक है या नहीं कौन सी आ गई आपकी पॉलिटिकल थियोरी तो दोनों क्लासेज में जॉइन कर लो जाकर के एन्रोल करा लेना ती स्प्री क्लासेज नहीं सर आप जॉइन कर सकते हैं तीन बजे और पांच बजे तो प्यारे साथियों मेरे साथ में जुड़ना है आपको एक रैफरल कोड यूज करना है और पॉलिटिकल साइंस का रैफरल कोड आपको ध्यान रहे पारिक 10-P-A-R-E-K-1-0 Dear friends, P-A-R-E-K-1-0 Sir, आप 3 hours continue किया करो ये class भाई, 3 घंटा continue करें, बाकि और भी पढ़ना-पढ़ाना होता है Question मुझे लगाता, शाद 20 question आज टाइप होके आए है But question chance की बात है, 15 रहे गए तो कोई बात नहीं, क्या फर्क पड़ता है 5 question हमने पीछे छोड़ दिये, दुबारा कर लेंगे मतलब मैं विश्व, मैं मेरा अनुमान था कि शाद 25-20 question है पर 15 थे, स्लाइड में आप देखिए ये देखो, ये 15 question रहेगा तो करूं क्या आगे अब क्यूशन जोड़ नहीं सकता, टाइप होके आएंगे वो तो तो political science पड़ने आजाओ, पार एक 10 referral code लगा ले ना पार एक 10 पार लग जाएगी सा 10% का तुम बिलेगा discount और इसी subscription में चाहे आप अपना लें plus subscription या आप लें iconic subscription दोनों ही subscription का आपको minimum 12 month या 24 month का subscription लेना है, ये मेरा recommendation है, आप ध्यान रखिए, विश्वास करिए, बहुत मज़ा आएगा, और paper 2 का 100% syllabus coverage कराऊंगा मैं और paper 1 मेरी team और मेरे साथ में आप लोग पूरा पढ़िएगा मेरे पहरे साथी हो 5 year plus teaching experience के साथ में आप लोगों के बीच में लाइव रहता हूँ political science मेरा subject है अपने interactive teaching skill के लिए आप लोग मुझे बहुत प्यार देते हैं UPSC, PCS और net 0F students को पढ़ाता हूँ और parik 10 मेरा referral code है जो की political science का most famous और authentic referral code है, प्यारे दोस्तों यह दोनों में फर्क देख लीजिए एक iconic subscription होता है एक plus subscription होता है दोनों में फर्क समझाता हूँ होता क्या है plus subscription एक basic variant है आपके paid course का जिसमें आपको क्या मिलता है live class मिल जाती है quiz or test मिल जाते हैं structured courses मिलते हैं और unlimited access मिलता unlimited access का मतलब समझे कि अगर आपने 12 महिने का subscription लिया तो 12 महिने तक आप UGC net category की कोई भी class कितनी भी बार देख सकते हैं वो चाप पॉलिटिकल साइंस की हो चाई जोग्रफी की हो चाई हिस्ट्री की हो आप समझ गया है और किसी भी class को कितनी भी बार देख सकते यह भी बहुत बहुत होती है तो सर टेस्ट एनालिसस पर्सनल गाइडन्स एक्सवर्ट गाइडन्स स्टेडी मिटीरियल जो की सबसे इंपरेंट होता है स्टेडी प्लानर जैसे प्राइम फीचर जो प्रीमियम फीचर है वो आपको आइकोनिक में अवेलेबल होते हैं जिसमें प्लस के फीचर सारे इंक्लूडड होते हैं इसके लिए कुछ आपको प्रीमियम पे करना होता है दोस्तों स्क्रीन के उपर आपके सामने क्लियर है कि कौन-कौन से फीचर प्लस और आइकोनिक में हैं ये चार फीचर प्लस के हैं, बाकि सारे आइकॉनिक के हैं, आप दोनों में ही पार एक टैन रेफरल कोड लगा के आईए, मेरी क्लास दोनों में इक्वल होती है, यानि जो क्लास में जो कराता हूं, क्लास में जो मैं पढ़ाता हूं, वो प्लस में भी सेम होता है और आइकॉन पर मेरे साथ में तो आपकी फीस ऑफिशियल एन अकैडमी अनाउंस करती है 20,000 रुपीज मात्र 20,000 रुपे दो पेपर दो साल क्या फीस हुई कोई भी नतिंग लगबग 833 रुपे पर मन्त का पड़ता है और वहीं पर 12 महीने की फीस जो होती है वो 13,750 रुपे रखी गई है यानि लगबग 1146 रुपे पर मन्त और 6 मन्त की अगर हम बात करें तो फीस रखी गई है 11,250 यानि 1875 रुपे पर मन्त के अंदर ये तैयारी आपकी होती है यह एप्रोक्स आईडी आपको दिया गया कि कितना पड़ रहा है जब आप यहां पर देखी पूछेगा हैवे 15,000 रुपे में यानि केवल 750 रुपे पर मन्त में देखो 24 महिने का फायदा कितना जबरदस्त है क्लास रेने का दूसरी बात जो 12 महिने का कोर्स 13,750 का था ये कोर्स आपको पढ़ता है कितने में 12,375 रुपीज में यानि एक हजार और 31 रुपे पर मन्त में वहीं पर जो 6 म मन्त की फीस 11,250 रुपीज थी ये कनवर्ट हो जाती है सा 10,125 रुपीज में यानि 1686 रुपे पर मन्त तो बैटर सजेशन क्या है आप देखिए कि 10,125 रुपे देखे 6 महिना पढ़ना समझदारी है या उसमें सिर्फ 2000 रुपे बढ़ा करके 12 महिने पढ़ना ज्यादा इस्लिए मैरे दोस्टों में 6 मंत के कोर्स को रिकमन्ड नहीं करूंगा आप ना लें क्योंकि ना तो मैं कोर्स करवा पाऊंगा ना चक्मवन पूरी ही पाएंगे तो मेरा आप लोगों से क्या बोलना है मेरा आप लोगों से यही कहना है कि आप अपमी अगर तैयारी कर रहे हैं तब आप आईए या तो 24 मन्त में या फिर 12 मन्त के सब्सक्रिप्शन में 24 मन्त का 18,000 रुपए पारिक 10 रेफ्रेल कोड लगा के और 12 महीने का 12,375 रुपए कंप्लीट तैयारी शांदार तैयारी बट रेफरल कोड क्या यूज करेंगे पारिक 10 प्लस में देखिए सर आफ्टर यूजिंग दिस कोड आपकी फीस 40,500 रुपए 24 महीने की 23,500 रुपए आपकी फीस लगती ये 12 महीने की और 16,200 रुपए फीस लगती है आपकी कौन सी किस महीने की 6 मंत की तो जो भी आपको वेरियंट सूट करें अभी तो 6 मंत पर 2 मंत और 12 मंत एक्स्टर चल रहें 31 जुलाई तक आफर है प्लस आईकोनिक दोनों पर कुछ ये बैच कुर्से हमारे आ रहे हैं इनको भी पारिक 10 कोड यूज करके आप जॉइन कर सकते ह प्राइब्लम लगती है को किसी भी क्लास में उसके डिस्क्रिप्शन में जाए क्लेम करें पर हम हमेशा कोशिश करते हैं कि आपको बैस्ट वालिटी कंटेंट अविलेबल करवाया जाए तो दोस्तों उम्मीद है क्लास पसंद आई होगी आप लोगों को तो लाइक करिए क्लास को शेयर करिए और सब्स्ट्राइब करिए और थ्री पीम के उपर मिलने आ जाईए अनकैडमी के स्पेशल सेशन में तो जो जो तीन बज़े आने वाले हैं रिकॉर्डेट क्लास दी सर्गी टैन पेपर की चलो चीक है फिर मुलाकात करते हैं आप से कहां पर अनकैडमी का लर्निंग अप पर तीन बज़े क्या पढ़ेंगे वेस्टन पॉलिटिकल थिंकर चलिए रेडी रहिएगा हैव नाइस जे एंड लैट्स क्रैक इट झाल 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 झाल